नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम लोग बिंदुओं के निर्देशांक तथा दूरी के बारे में पढ़ाई करेंगे। हमें ज्ञात है कि प्रत्येक वास्तविक संख्या के लिए संख्या रेखा पर एक बिंदु संबंधित होता है। किन्हीं दो भिन्न बिंदुओं के लिए एक ही वास्तविक संख्या संबंधित नहीं होती। संख्या रेखा पर बिंदु से संबंधित रहने वाली वास्तविक संख्या को उस बिंदु का निर्देशांक कहते हैं। जैसे कि आकृति में देखिए, बिंदु ए, बी, सी तथा डी के निर्देशांक क्रमशः ऋण चार, एक, छः तथा ऋण आठ हैं। दो भिन्न बिंदुओं के बीच की दूरी भिन्न इकाई द्वारा दर्शाई जा सकती है। जैसे कि हम उसे मिलीमीटर में भी दर्शा सकते हैं, सेंटीमीटर में भी दर्शा सकते हैं, मीटर, किलोमीटर और ऐसे अन्य इकाइयाँ जो कि दूरी के मापन में सहायक हैं, उनसे हम दूरी को प्रदर्शित कर सकते हैं। बच्चों, दूरी धन वास्तविक संख्या होती है, ये कभी भी ऋणात्मक नहीं होती। दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने के लिए दिए गए बिंदुओं के निर्देशांकों में से बड़े निर्देशांक में से छोटे निर्देशांक को घटाना होता है। जैसे बी का निर्देशांक देखिए, बी का निर्देशांक एक है, सी का निर्देशांक छः है तथा छः बड़ा है एक से, इसलिए बिंदु बी तथा सी के बीच की दूरी कितनी हो जाएगी, छः ऋण एक, यानी डिस्टेंस बिटवीन बी सी हो जाएगा पाँच। हमारा अगला टॉपिक जो है वो है मध्यता। इसे इंग्लिश में कहते हैं बिटवीननेस। यदि पी, क्यू तथा आर एक रेखीय भिन्न बिंदु हों तो निम्नानुसार तीन संभावनाएं प्राप्त होती हैं। पहली संभावना, बिंदु क्यू यह पी तथा आर के मध्य है। दूसरी संभावना, बिंदु आर यह बिंदु पी तथा बिंदु क्यू के मध्य है। तीसरी संभावना क्या होगी, बिंदु पी यह आर तथा क्यू के मध्य है। यदि बिंदु P तथा Q के बीच की दूरी को हम बिंदु Q तथा R के बीच की दूरी में हम लोग जोड़ देंगे तो हमें क्या मिलेगा, P तथा R के मध्य की दूरी। इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं, distance P Q plus distance Q R is equal to distance P R. तो इस अवस्था में हम लोग कह सकते हैं कि बिंदु Q यह P तथा R के मध्य है। इस मध्यता को P dash Q dash R द्वारा दर्शाया जा सकता है।
जैसे पहला उदाहरण लेते हैं, किसी संख्या रेखा पर बिंदु ए, बिंदु बी तथा बिंदु सी इस प्रकार हैं कि डिस्टेंस ए बी बराबर पाँच, डिस्टेंस बी सी बराबर ग्यारह तथा डिस्टेंस ए सी बराबर छः। तो इनमें से कौन सा बिंदु अन्य दो बिंदुओं के मध्य में होगा? तो यहाँ पे इस प्रकार हल निकालेंगे। ए, बी तथा सी इनमें से कौन सा बिंदु अन्य दो बिंदुओं के मध्य में है, यह निम्न प्रकार से निश्चित कर सकते हैं। अब क्योंकि डिस्टेंस बी सी बराबर ग्यारह है, इसे लिख लेते हैं कथन नंबर एक। अब distance A B plus distance A C बराबर पाँच धन छः बराबर ग्यारह, ये हो गया आपका कथन नंबर दो। इसलिए डिस्टेंस बी सी बराबर हो जाएगा डिस्टेंस ए बी धन डिस्टेंस ए सी। ये हमने कथन एक तथा दो से देखा, अर्थात बिंदु ए यह बिंदु बी तथा बिंदु सी के मध्य है। इसे आप इस प्रकार भी डिसाइड कर सकते हैं कि देखिए दोनों जो दूरी दी गई है डिस्टेंस ए बी और डिस्टेंस ए सी, उन दोनों ही डिस्टेंस में ए बिंदु जो है वो कॉमन है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो बिंदु ए है वो बी तथा सी के मध्य है। तो बच्चों, आज हमने क्या सीखा? दो बिंदुओं के बीच की दूरी दिए गए निर्देशांकों में बड़े निर्देशांक में से छोटा निर्देशांक घटाने पर प्राप्त होता है। किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की दूरी धनात्मक संख्या होती है।